हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका G S I Q education के यूट्यूब चैनल पे। NCERT सार संग्रह का जो मॉडर्न हिस्ट्री का ये जो एपिसोड होगा, ये आखिरी एपिसोड होगा। आशा करता हूँ कि आप लोगों ने पिछले सारे वीडियोज़ को अच्छे से देखा होगा और उससे आपकी नॉलेज में इम्प्रूवमेंट भी हुआ होगा और आप बहुत सारे प्रश्नों को हल करने के योग्य हो गए होंगे। आप लोग उस लिंक के थ्रू जाइए और जो भी आप लोगों ने नहीं देखा है उस वीडियो को जा कर के फिर से देखिए और एक से दो बार देखने के बाद में आप विश्वास के साथ eighty five to ninety percent questions को आप लोग सॉल्व कर सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लीजिए। चैनल पे नया है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को व्हाट्सअप, टेलीग्राम या फेसबुक जो भी स्टडी ग्रुप है उसमें आप लोग शेयर कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये मॉडर्न हिस्ट्री का जो NCERT सार संग्रह का विविध लेकर के मैं आया हूँ, जिसमें जो भी प्रश्न आप लोगों का जो छूटा होगा पहले उसको इसमें सारा कंप्लीट मतलब करवाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो पहला प्रश्न हम लोग लेते हैं। पहला प्रश्न ये है कि grand old man of India की उपाधि किसे दी जाती है? तो दादा भाई नौरोजी को दी जाती है, ठीक है। ये वही दादा भाई नौरोजी हैं जिन्होंने भारतीय इकोनॉमिक्स को देखा और अच्छे से उसको समझा और फिर बताया कि ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी का आप लोगों ने नाम सुना होगा। Drain of wealth wealth theory मतलब कि जो भी मतलब संपत्तियों का दोहन यहाँ से होता था और ब्रिटेन को भेज दिया जाता था। तो सबसे पहले देखने वाले यही दादा भाई नौरोजी ही थे, ओके। तो दादा भाई नौरोजी से ये ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी किसका है? तो दादा भाई नौरोजी का एक और क्वेश्चन आप लोगों का क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव और गणपति उत्सव की शुरुआत किसने की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने की थी, ठीक है। महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव और गणपति उत्सव की शुरुआत जो है बाल गंगाधर तिलक ने की थी। और बाल गंगाधर तिलक ने ही दिया था, एक नारा दिया था, बहुत ही अच्छा नारा था कि स्वराज्य हमारा जन्म से अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूँगा। बॉक्स में देखते हैं तो जीबी मैकाले ने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की थी, मतलब उन्होंने कमेंट दिया था कि कंपनी एक असंगति है, परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सबकी सभी असंगत है, ठीक है। मतलब एक तो ये असंगति है और इसको मतलब उस व्यवस्था का भी भाग है जहां सभी असंगत है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय अशांति का जनक किसे माना जाता है? तो लोकमान्य तिलक को माना जाता है। और किसने माना है भारतीय अशांति का जनक, किसने माना है? तो वैलेंटाइन सिरोल का नाम आता है। वो वैलेंटाइन डे नहीं, वैलेंटाइन सिरोल उनका नाम था, <laughs> ठीक है। तो वो लोकमान्य तिलक को माना जाता है, उन्होंने ही बोला था भारतीय अशांति का जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो ये दादा भाई नौरोजी ही थे। देखिए एक और इन्फॉर्मेशन हो गया कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो दादा भाई नौरोजी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सन्यासी विद्रोह किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो सन्यासी विद्रोह जो हुआ था 1770 ईस्वी में स्टार्ट हुआ था। और सन्यासी विद्रोह का यहाँ पे सबसे पहले जिक्र हमको मिलता है वो आनंद मठ, आनंद मठ एक नोवेल है जिसको बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखा है, उसमें इसका वर्णन मिलता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स के काल में हुआ था। आगे वाला प्रश्न देखते हैं कि गांधी जी के दांडी मार्च से प्रेरित होकर किस नेता ने केरल में एक मार्च निकाला था? तो के कलप्पन, के कलप्पन कालीकुट से पोयानूर, ठीक है, इन्होंने गांधी जी से के दांडी मार्च से प्रेरित होकर के केरल में क्या हुआ था, एक मार्च को इन्होंने भी निकाला था। सर्वोदय शब्द का सबसे पहले सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो महात्मा गांधी ने किया था। याद रखिएगा, एक स्वराज शब्द भी आएगा, ठीक है, तो स्वराज शब्द जो है, तो स्वराज शब्द का सबसे पहले आ, मतलब प्रयोग किया था कौन? स्वामी दयानंद सरस्वती। और सर्वोदय शब्द का सबसे पहले तो महात्मा गांधी ने। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि दूसरे सविनय अवज्ञा आंदोलन की अवधि क्या थी? तो दूसरे सविनय अवज्ञा आंदोलन की अवधि थी दिसंबर 1931 से अप्रैल 1934 तक, ठीक है। प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन की आप लोग बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? तो हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू, लिपि जो है लागू करने की वकालत जो किया था उन्होंने सुभाष चंद्र बोस ने किया था। द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? तो वर्ष 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध है वो समाप्त हुआ। मध्यकालीन विद्वानों या लेखकों में कौन जैन धर्म का अनुयायी था? तो हेमचंद्र सूरी जो था वो जैन धर्म का अनुयायी था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो विंस्टन चर्चिल था। द्वितीय विश्व युद्ध जो वहीं उन्नीस सौ फोर्टी फाइव में समाप्त हुआ था। ओके, तो विंस्टन चर्चिल उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। नेक्स्ट देखते हैं कि बंगाल में हुए स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किसने किया था? तो अरविंद घोष ने किया था। तो स्वदेशी आंदोलन क्या था? तो स्वदेशी आंदोलन वो था कि मतलब अपने देश में निर्मित वस्तुओं का उपयोग करना और बाहर के जो भी विदेशी उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, आ, मतलब जब बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी ना, तो उसी तौर पे बड़े पैमाने पे स्वदेशी आंदोलन हुआ था, ठीक है। तो अरविंद घोष ने उसका समर्थन किया तो इस आंदोलन का, और उस समय बहुत सारे विदेशी वस्त्रों का क्या किया गया था कि जलाया गया था, होलिका दहन मनाया गया था। ओके, तो अरविंद घोष जो थे उन्होंने मतलब स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किया था। बाद में आप लोग देखेंगे कि इनको गिरफ्तार करके जेल भेज दिया जाता है और 1907 में ये क्या होता है कि जेल से छूट करके वापस आते हैं। उसके बाद से इन्होंने क्या किया कि क्रांतिकारी गतिविधियों से आ, मतलब संन्यास दे दिया, ठीक है। उसके बाद से ये बहुत बड़े अरविंद घोष यहाँ पे फिलोसफर बने। स्टार्टिंग में आ, ये आ, मतलब एक बहुत बड़ा, बहुत बड़े क्रांतिकारी थे, लेकिन जब एक साल इन्होंने पूरे अपना जेल में आ, बिताया तो उसके बाद से जब जेल से निकले तो बहुत इनका मोटिव चेंज हो चुका था और ये बहुत बड़े फिलोसफर के रूप में सामने आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो महात्मा गांधी ने ये सुझाव दिया था। मतलब कि अब महात्मा गांधी ने जवाहरलाल नेहरू से कहा था कि अब भारत की आज़ादी मिल गई, अब इसको क्या किया जाए, इसको समाप्त कर दिया जाए। लेकिन आ, किसी कारणवश क्या हुआ कि नेहरू ने इसको आ, उचित समझा उस समय कि इसको और भी आगे बढ़ाया जाए, जो अभी वर्तमान में भी कांग्रेस का कांग्रेस की अभी आ, मतलब पार्टियां हैं, कांग्रेस अभी तक वर्तमान प्रदेश में भी देखने को मिलता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की नीति जो थी वो पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन का सहयोग। ठीक है, मतलब कि द्वितीय विश्व युद्ध जब हुआ था तो यहाँ भारतीय नेताओं की जो मतलब भारतीय क्रांति जो भी नेताएं नेता थे यहाँ राष्ट्रवादी नेता, उनका ये आ, मतलब ये आ, मतलब आ, उनका मोटिव था कि पूर्ण स्वतंत्रता आप हमको दे दीजिए तो हम लोग ब्रिटेन का पूरी तरह से सहयोग करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है कि विभाजन करो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? मतलब कि विभाजन करो और छोड़ो का नारा मुस्लिम लीग ने दिया था। ऑपरेशन पोलो जो है वो किस देशी रियासत को भारत में विलय करने के लिए चलाया गया था? तो हैदराबाद रियासत को विलय करने के लिए चलाया गया था ऑपरेशन पोलो। ठीक है, ऑपरेशन पोलो जो है वो हैदराबाद रियासत को आ, मतलब विलय करने के लिए चलाया गया था। चलिए एक क्वेश्चन और आता है एग्जाम में, थोड़ा सा इससे हटके है, पोलो। ठीक है, पी ओ एल ओ, तो पूछा जा सकता है एग्जाम में, पूछा भी जाता है कि पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो देखिए एक एक सेकेंड, हाँ ये पी ओ एल ओ हम लोगों ने लिखा, तो एक ट्रिक है इसका, तो पी ओ एल ओ, तो इसमें एक दो तीन चार, मतलब चार अल्फ़ाबेट का है, तो ये इसमें चार खिलाड़ी होंगे। मतलब अब ज़रूरी नहीं कि आ, क्रिकेट तो क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, सबको पता है, लेकिन ये टिक्रम से आप याद रख सकते हैं। पोलो में कितने खिलाड़ी, तो पी ओ एल ओ, तो इसमें चार खिलाड़ी होते हैं। ओके, ये ट्रिक था। नेक्स्ट देखते हैं कि स्वतंत्र भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बना? तो स्वतंत्र भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी, मतलब जो कांग्रेस का कोई प्रतिनिधित्व नहीं करता था, तो वो बना था कौन? मोरारजी देसाई बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी रचना गीतांजलि के लिए किस वर्ष नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो वर्ष 1913 में इनको गीतांजलि के लिए सम्मानित किया गया था। ओके, और ये नोबेल पुरस्कार कहाँ दिया जाता है आप लोग बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए। नोबेल पुरस्कार मैं बता इतना बता देता हूँ कि अल्फ्रेड नोबेल के नाम पे दिया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल ये वही हैं जिनको जिन्होंने R D X R D X का खोज किया था। ओके, आगे देखते हैं कि आर डी एक्स समझते हैं आप लोग, वही जो एक तो ये जो आरडीएक्स होता है ना, आरडीएक्स का खोज उन्होंने अल्फ्रेड नोबेल ने ही किया था, ठीक है। तो आरडीएक्स का जो एक बहुत बड़े पैमाने पे विस्फोटक, विस्फोटक पदार्थ होता है, ठीक है। तो जैसे कि माइंस जो होते हैं ना, जैसे कि खदान ये सब तोड़ने के लिए जब उसमें से कोयला निकाला जाता है या फिर मतलब जो भी खनिज पदार्थों को निकाला जाता है तो उसको ब्लास्ट करने के रूप में आरडीएक्स का प्रयोग किया जाता है, ओके। और आतंकवादी गतिविधि में भी लोग उसका उपयोग करते हैं जो सही नहीं है, ठीक है, मिसयूज है, ओके। नेक्स्ट देखते हैं कि ब्रिटिश काल के, एक क्वेश्चन छूट गया शायद, हाँ, रविंद्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी की संज्ञा किसने दी थी? तो महात्मा गांधी ने दी थी, ओके। रविंद्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी को संज्ञा जो है महात्मा गांधी ने दिया था। प्रहरी, प्रहरी का आप, प्रहरी को हम लोग पुलिस बोलते हैं, P O L I C police बोलते हैं। जैसे कि आप नेपाल में चले जाइएगा तो नेपाल में वहाँ पे नेपाल की जो पुलिस को हम लोग प्रहरी के नाम से जानते हैं। उसी तरह यूएसए की पर, मतलब पुलिस को हम लोग क्या एफबीआई बोलते हैं, और इंडिया को पुलिस को तो फिर पुलिस ही बोलते हैं ना। तो नेक्स्ट देखते हैं कि तो इंडिया में तो अलग-अलग स्टेट पुलिस होते हैं, जैसे कि बिहार पुलिस हो गया, फिर गुजरात पुलिस, दिल्ली पुलिस, मध्य प्रदेश पुलिस, ऐसे एमपी पुलिस, इस तरह से। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि ब्रिटिश काल के दौरान पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुद्र यानी कि सी ऑफ कैलेमिटी, याद रखिएगा ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ब्रिटिश काल के दौरान पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुद्र सी ऑफ कैलेमिटी कहा जाता है? तो उड़ीसा का अकाल अठारह सौ छियासठ ईस्वी में ये हुआ था, ठीक है, उड़ीसा में आया हुआ था अकाल, तो इसी को बोला था अठारह सौ छियासठ में आया था, तो ब्रिटिश काल के दौरान ये अकाल पड़ा था। और इस समय बहुत सारे लोग आ, मतलब बहुत सारे लोग आ, इसमें आ, मतलब मर गए थे, इस अकाल में भूख से मर मर गए थे। और इसी पे एक मैं एक चीज़ और भी एक बात बताना चाहता हूँ कि इसी समय स्वामी विवेकानंद ने मतलब ये अपनी पुस्तक में लिखा है कि सॉरी स्वामी विवेकानंद ने नहीं, ये आप लोग बिपिन चंद्रा की जब आप लोग NCERT का जो ट्वेल्व का पढ़िएगा तो उसमें लिखा हुआ है कि बहुत ही अच्छे शब्दों में लिखा है कि पूरी धरती जो है वो लाशों से पड़ी हुई है, मतलब नर कंकाल चारों तरफ, मानव कंकाल बिखरे हुए पड़े हैं, ठीक है। और एक और भी प्रसंग आता है कि इतनी दर्दनाक स्थिति थी उस समय अकाल पड़ने के बाद में कि एक गर्भवती महिला बच्चे को जन्म देती है और उसको खा जाती है, मतलब अपनी भूख को मिटाने के लिए खा जाती है। तो मतलब इस तरह से ये मतलब ज़रूरी नहीं कि खा ही गई होगी, मतलब कि वो आ, मतलब दिखाने के लिए इतना आ, इतना ये जो अकाल था इतना भारी अकाल पड़ा था, ठीक है। बिपिन चंद्रा ने बहुत अच्छे प्रासंगिक रूप में इसको लिखा है और दुख का यहाँ पे वर्णन किया है। नेक्स्ट देखते हैं कि गुट निरपेक्षता की नीति जो है, जिसको नॉन एलिगमेंट पॉलिसी बोलते हैं, एन ए एम के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। जब हमारा यहाँ संविधान बन गया, हमारा देश आज़ाद हो गया, तो फिर हुआ कि भाई कौन सा मतलब देश किस ग्रुप में रहेगा, तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हम लोग गुट निरपेक्ष की नीति को अपनाएंगे और जो आ, मतलब इसका प्रतिपादन जवाहरलाल नेहरू ने किया था। आगे देखते हैं कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार कौन थे, यानी कि इनकी ऑटोबायोग्राफी को किसने लिखा था, तो फ्रैंक मॉरिस ने लिखा था। गोखले माई पॉलिटिकल गुरु नामक पुस्तक की रचना किसने की थी, तो ये महात्मा गांधी ने की थी। और महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। और, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार कौन थे, तो ये क्वेश्चन आता है आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार जो थे वो डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया थे। नेक्स्ट देखते हैं कि किस राष्ट्रवादी मुस्लिम को सीमांत गांधी यानी कि फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है, तो खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है। कल भी मैंने कल के लेक्चर में भी इसका जिक्र मैंने किया था। भारत शासन अधिनियम 1935 को किसके द्वारा गुलामी का अधिकार पत्र कहा गया, तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 1935 को गुलामी का अधिकार कहा गया था, भारत शासन अधिनियम को कहा गया था। बॉक्स में देखते हैं तो यहाँ पे ये है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कानून तोड़ने के साथ साथ चौकीदारी कर ना चुकाना, कोई कर नहीं है तथा कोई किराया नहीं आदि आंदोलन भी चलाए गए। इस आंदोलन में समाज के सभी वर्गों जैसे कि महिलाओं, छात्रों, जनजातियों, कामगारों, किसानों, व्यापारियों, कुछ मुस्लिम समुदायों आदि का भी समर्थन प्राप्त हुआ है। यहाँ पे एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देखेंगे कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सहयोग पाने के लिए लाला हरदयाल ने वर्ष 1913 में गदर पार्टी की स्थापना किया था। ओके, आ, आगे देखते हैं हम ब्रिटिश काल में पारित बहुत, आ, कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम, योजनाएं और प्रस्ताव क्या क्या पारित हुए थे, कौन कौन अधिनियम थे, और उस समय के गवर्नर जनरल या वायसराय कौन थे और मुख्य प्रावधान उसके क्या थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की। तो 1773 का जो रेगुलेटिंग अधिनियम था, रेगुलेटिंग एक्ट था, वो उस समय गवर्नर जो वायसराय थे वो वारेन हेस्टिंग्स थे। ठीक है, भारत पर ब्रिटिश शासन का सीमित नियंत्रण था उस समय, मतलब उसका प्रावधान था। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी आया तो वारेन हेस्टिंग्स ही थे। बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना यानी कि बीओसी की स्थापना की गई। चार्टर एक्ट 1813 आया, लॉर्ड मिंटो थे। कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गया, मतलब कि जो पूरी तरह से जो कंपनी एक इस, मतलब अपना मतलब एकाधिकार करती थी उस पर सीधे नियंत्रण क्या किसका हो गया, तो ब्रिटेन ब्रिटिश क्राउन का हो गया। सती प्रथा का निषेध अठारह सौ उनतीस में कानून बना, विलियम बेंटिंक थे। ठीक है, सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा। जो महिलाएं मतलब उस समय का एक प्रथा था कि महिलाएं आ, किसी का पुरुष मतलब पति मर जाता था तो उसके साथ साथ सती हो जाना पड़ता, साथ में सीता चिता में जल जाना होता था। ओके, तो इसको रोक लगा, सती प्रथा निषेध अठारह सौ उनतीस में लागू हुआ। विलियम बेंटिंक इस समय के गौ, मतलब गवर्नर जनरल या फिर वायसराय, अब वायसराय थे। ठीक है, और इसको प्रतिपादित करवाने में सबसे ज़्यादा योगदान राजा राम मोहन राय का जाता है। फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस आता है तो विलियम बेंटिक ही थे। 1833 में बंगाल का अंतिम तथा भारत का प्रथम गवर्नर जनरल आ, मतलब आ, मतलब ये मुख्य प्रावधान था। चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन की बात करें तो लॉर्ड डलहौजी थे, जिसने कंपनी का मात्र न्यास मतलब एकमात्र न्यास जो ट्रस्ट था वो ट्रस्ट के रूप में भारत पर नियंत्रण करने लगा, ठीक है। और ट्रस्ट किस तरह से काम करता है यानी कि आप लोगों को पता ही है कि बिना पैसे और जो भी रेवेन्यू होगा वो इंडिया का ही होगा। ओके, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अगर इसकी बात करें हम तो लॉर्ड डलहौजी विधवा विवाह का मान्यता इसमें मतलब दिया गया। होता क्या था कि अगर आ, किसी की आ, किसी की कम ही उम्र में, क्योंकि उस समय शादी हुई थी, शारदा एक्ट तो लागू हुआ नहीं था, या फिर हिंदू विवाह एक्ट या फिर कोई भी विवाह एक्ट उस समय लागू तो हुआ नहीं था, तो कम ही उम्र में शादी होती थी और पता चलता था कि अगर उसका पति मर जाए तो उसको आ, मतलब क्या होता था कि आ, उसको मतलब बहुत अज, मतलब अलग तरीके की जो प्रथा थी, जैसे कि बाल काट देना, सफ़ेद साड़ी में रहना, किसी शुभ कार्य में वो नहीं जा सकती है। तो इस समय जो भी आ, मतलब उस समय जो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लाया गया था तो लॉर्ड डलहौजी थे। और इसको लाया कौन था, मतलब यहाँ के ईश्वरचंद्र विद्यासागर का आप लोगों ने नाम सुना होगा। और यहाँ तक ये भी एक मतलब वक्तव्य है, एक ये भी बात है कि उनकी वो अपने खुद उनको इस बात को झेलना पड़ा था, उनके भाई की खुद शादी एक विधवा से ही करवाना पड़ा था। ठीक है, एक बार इसको देखिएगा आप लोग, बहुत ही अच्छे अच्छे प्रसंग आपको मिलेंगे, बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ती है तब जा करके कोई कोई एक्ट लागू हुआ था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय परिषद अधिनियम 1861, तो इस समय लॉर्ड कैनिंग थे, तो भारतीय परिषद में भारतीयों का प्रवेश यहाँ से शुरू होता है। तो लॉर्ड कैनिंग ने अच्छा काम किया कि भारतीय परिषद अधिनियम 1861 लाया। फिर संपत्ति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे आया, लैंसडाउन था, ठीक है, लैंसडाउन। तो बाल विवाह जो है 12 वर्ष से कम उम्र में विवाह पे ये भी प्रतिबंध भी लगा दिया गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, तो ये भी जो है लैंसडाउन ने लाया था। निर्वाचन प्रणाली का प्रारंभ हुआ, ठीक है, यानी कि इलेक्शन सिस्टम, मतलब कि अब हम इलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट नहीं करेंगे, इलेक्ट करेंगे। पहले सेलेक्ट करके जाते थे लोग, लेकिन अब क्या होगा, निर्वाचित करेंगे, मतलब अपनी मर्जी से इसको चुनेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट अठारह सौ बानवे के बाद हम मिंटो आ, मिंटो मार्ले अधिनियम 1909 की बात करते हैं, तो लॉर्ड मिंटो थे, ठीक है। आप लोग सीधी सी बात है, मिंटो मार्ले, ठीक है। तो ये मिंटो जो थे, इन्होंने ये उस समय के वायसराय थे, तो मिंटो, लॉर्ड मिंटो थे। और पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था कर दी गई, ठीक है, पृथक मतलब अलग अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था कर दी गई। मांटेग्यू चिम्स चेम्सफोर्ड सुधार जो है 1919 में लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने किया था। प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था कर दी गई, मतलब कि दो गवर्नमेंट काम करेगी, ठीक है। फिर आता है साइमन कमीशन 1927, लॉर्ड इरविन थे। संविधान निर्मात्री निर्माण योजना मतलब यहाँ से चालू हुआ कि भाई आप लोग अपना संविधान आप लोग बनाइए। साइमन कमीशन ने यही कहा था ना कि आ, भाई लोग अगर है दम तो अपना संविधान बना लो। और साइमन कमीशन का विरोध क्यों हुआ था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो साइमन कमीशन जब भारत आया था तो उसके जो भी सदस्य थे उसमें से एक भी भारतीय नहीं थे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि सा, साइमन कमीशन के बाद शारदा एक्ट आता है। शारदा एक्ट वही 1930 जो मैंने अभी बताया ना ऊपर, अठारह सौ छप्पन हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। तो उसके बाद फिर आता है 1930 में शारदा एक्ट आता है, शारदा अधिनियम आता है। तो लॉर्ड इरविन के समय में ही शारदा अधिनियम आता है। तो विवाह की जो आयु जो है न्यूनतम निर्धारण निर्धारण कर दिया जाता है, लड़कों के लिए 18 वर्ष और लड़कियों के लिए 14 वर्ष। वर्तमान में क्या है लड़कों की शादी करने की उम्र और लड़कियों की शादी करने की उम्र, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। भारत सरकार अधिनियम 1935 लॉर्ड वेलिंगटन उस समय थे, तो प्रांतीय स्वायत्तता जो है मतलब मिल गया वहाँ से, ठीक है। अगस्त घोषणा प्रस्ताव तो लॉर्ड लिनलिथगो जो थे वो प्रादेशिक स्वशासन की स्थापना हुई। क्रिप्स मिशन आ, कल के वीडियो में मैंने बताया था क्रिप्स मिशन के बारे में, तो लॉर्ड लिनलिथगो थे। संविधान सभा की योजना बनी। वेवेल योजना 1945, लॉर्ड वेवेल, सभी दलों को मिलाकर परिषद का निर्माण किया गया। कैबिनेट मिशन 1946, लॉर्ड वेवेल थे। संघ एक सेकंड, संघ निर्माण का संघ का निर्माण व प्रांतों की स्वायत्तता, ठीक है। माउंटबेटन योजना 1947, लॉर्ड माउंटबेटन थे, भारत का विभाजन हुआ। एक बार फिर से मैं अधिनियम आपको डेट वाइज मैं बता देता हूं ताकि याद रहे, ठीक है। तो रेगुलेटिंग एक्ट जो था वो 1773 में आया, 1700 फिर पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में, मतलब जो भी देखिए जो भी ये एक्ट आया सत्रह सौ रेगुलेटिंग एक्ट की खामियों को दूर करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट बना, और पिट्स इंडिया एक्ट की खामियों को दूर करने के लिए चार्टर एक्ट बना। फिर चार्टर एक्ट 1813 को खामी की दूर करने के लिए चार्टर चार्टर एक्ट 1833 आया, फिर तिरपन आया, ऐसे करके। तो सत्रह सौ तिहत्तर में regulating act, Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, सती प्रथा पर निषेध अठारह सौ उनतीस। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, तो सब किसी को याद होगा। चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस आया, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन आया, हिंदू पुनर्विवाह हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन आया, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ आया, संपत्ति आयु अधिनियम जो है अठारह सौ इक्यानवे आया, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे आया, मिंटो मार्लो उन्नीस सौ नौ, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड उन्नीस सौ उन्नीस और साइमन कमीशन जो आया उन्नीस सौ सत्ताईस, शारदा एक्ट उन्नीस सौ तीस, ठीक है। भारत सरकार अधिनियम 1935, अगस्त घोषणा प्रस्ताव 1940, क्रिप्स मिशन प्रस्ताव 1942, वेवेल योजना 1945, कैबिनेट मिशन योजना 1946 और माउंटबेटन योजना उन्नीस सौ सैंतालीस। I hope कि एक बार एक बार और इसको देख लीजिएगा तो याद हो जाएगा, ठीक है। और इससे प्रश्न आते हैं, जैसे पूछ देगा कि क्रिप्स मिशन प्रस्ताव कब लाया गया था, तो उन्नीस सौ इकतालीस, बयालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, इनमें से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं, तो आप क्या लगाएंगे, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए। तो अगस्त प्रस्ताव जो है 1940 में आया था। नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ पे कुछ प्रमुख नारे हैं, ठीक है, और उससे संबंधित व्यक्ति ये भी आता है, जैसे कि पूछ देता है करो या मरो, आ, कर मत दो या करो या मरो, भारत छोड़ो, आ, मतलब नारा किसने दिया था। तो देखते हैं, तो एक तरफ है नारा और एक तरफ संबंधित व्यक्ति। जैसे कि आ, बात करें हम कर मत दो, ठीक है, मतलब आपको टैक्स मत दो, गवर्नमेंट को टैक्स मत दो, किसने कहा था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। इन्हीं को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है और लौह पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है, आ, मतलब आयरन मैन, ओके, ये आयरन मैन थे, मतलब कि इन्हीं से कॉन्सेप्ट <laughs> लिया गया था मतलब हॉलीवुड में आयरन मैन। <laughs> <laughs> ओके, जस्ट मजाक था, ठीक है। आ, करो या मरो, ठीक है, मतलब और भारत छोड़ो, महात्मा गांधी। करो या मरो भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, महात्मा गांधी ने दिया था। कब दिया था? तो 1942 में दिया था। दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, मतलब कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस। जय जवान जय किसान, लाल बहादुर शास्त्री। और जय जवान जय किसान जय विज्ञान आ जाए तो अटल बिहारी वाजपेयी हो जाएंगे। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक। इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह ने बोला था, ओके। और साम्राज्यवाद का नाश हो, साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह ने बोले थे, ठीक है। साइमन कमीशन वापस जाओ, लाला लाजपत राय। और इसी साइमन कमीशन गो बैक का नारा लाला लाजपत राय ने दिया। और उसी समय क्या हुआ था कि उनपे लाठियों से प्रहार किया गया। सैंडर्स नामक एक अंग्रेज अधिकारी था जिसकी लाठियों से वो घायल हो गए और मतलब कुछ दिनों के अंदर में उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। और वहीं सैंडर्स को मारने के जुर्म में जब भगत सिंह असेंबली में जा कर के, भगत सिंह क्या करते हैं ना, भगत सिंह और ये लोग जाकर के उनको गोली मारने की कोशिश में दूसरे अधिकारी की एक मृत्यु हो जाती है। फिर असेंबली में बम फोड़ते हैं और तब उनकी वो खुद को गिरफ्तार मतलब करवा देते हैं, ठीक है। तो जिसके बाद उनको क्या किया गया कि फांसी दे दिया गया। कब फांसी दे, दे दी गई आप लोग बताइए, कमेंट में आता है। आराम हराम है, जवाहरलाल नेहरू ने नारा दिया था। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, मोहम्मद इकबाल। कल भी मैंने बताया था, हम लोगों के स्कूल में ये प्रेयर होता था बचपन में, हम लोग करते थे कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसिता हमारा, ठीक है। तो ये मोहम्मद इकबाल का लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं कि प्रमुख व्यक्ति एवं उनकी उपाधि से उपाधि कौन-कौन किसको क्या-क्या मिला था और किसने दिया था, ओके। तो अभी तो उपाधियों का अंत कर दिया गया ना, संविधान में उपाधियों का अंत कर दिया गया है, तो किस अनुच्छेद में है आप लोग बताइए, उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में है? कमेंट सेक्शन में बताइए। आप लोग कमेंट इसी बहाने आप लोग कम से कम गूगल तो करेंगे ना, याद तो हो जाएगा ना। नहीं याद है तो छोड़िए मत, हो सके आ जाए एग्जाम में। तो आप लोग उसको एक बार कमेंट मतलब गूगल पे या फिर बुक से या कहीं से देख करके कमेंट में ज़रूर लिखा कीजिए, ठीक है। लिखने का आदत डालिए। महात्मा, महात्मा की जो उपाधि है, उपाधि प्राप्तकर्ता कौन थे? ये महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी गई थी। किसने दिया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था। राष्ट्रपिता, राष्ट्रपिता किसको उपाधि दिया गया था? तो महात्मा गांधी को सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अब कुछ लोग फेसबुक यूनिवर्सिटी पे लोग <laughs> बात करते हैं कि राष्ट्रपिता का मतलब ये सारे राष्ट्र के अकेले यही पिता हो गए, आज़ादी तो सब लोगों ने मिल करके दिलवाई थी। लेकिन आ, बात यहाँ ये है कि इनको प्यार से राष्ट्रपिता बोला गया, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस। जरूरी है सबने ये बात आ, मानना चाहिए कि सबने आज़ादी मिलकर के दिलवाई, लेकिन पूरे अगर आप लोग जब जैसे ही क्रांतिकारी गतिविधियां खत्म हुई तो 1917 के बाद आप लोग बताइए कि सारे इंडिया को यूनाइट करने में महात्मा गांधी का बहुत बड़ा योगदान रहा। क्रांतिकारी गतिविधियां होती थी तो तीन साल चार साल चलती थी, उसके बाद से फिर क्या होता था उसको दबा दिया जाता था और बड़े व्यापक पैमाने पे नहीं हो पाता था। लेकिन महात्मा गांधी में एक चीज़, ये क्वालिटी थी कि ये क्या करते थे, कोई भी आंदोलन चलाते थे, देखते थे कि अब ये टूट रहा है, भंग हो रहा है, ज़्यादा दिन तक नहीं चल रहा है, तो उसी समय ये क्रिएटिविटी कुछ करते थे, रचनात्मक कार्य करते थे, जैसे कि नमक बनाना, उसके बाद से फिर स्वच्छता पे ध्यान देना, साफ सफाई रखना, चरखा चलाना, कपड़ा बुनना, मतलब तो उससे क्या होता है, लोग जुड़े रहते थे, ठीक, और यूनाइट करते थे, सत्य अहिंसा का मार्ग अपनाया। तो इनको महात्मा गांधी को, खैर वो अलग है, मेंस जब हम लोग डिस्कशन करेंगे तो देखेंगे। राष्ट्रपिता की अब उपाधि जो है महात्मा गांधी ने आ, को दिया गया था, सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। गुरुदेव की उपाधि जो है रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया था, ये महात्मा गांधी ने इनको दिया था, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर रवि बाबू, ठीक है, इनको जाना जाता है। ओके, सरदार की उपाधि सरदार वल्लभ भाई पटेल को दी गई थी, बारदोली की महिलाओं ने दिया जब बारदोली सत्याग्रह हो रहा था तो उस समय वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि वहाँ की जो महिलाएं थी उन्होंने दिया था। देश रत्न, देश रत्न दिया गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को उपाधि दिया गया था, महात्मा गांधी ने दिया था। ओके, विवेकानंद की उपाधि जो है स्वामी विवेकानंद को दी गई थी, महाराजा खेत खेतड़ी के जो महाराजा थे उन्होंने ही आ, मतलब ये दिया था। ओके, आ, राजा राजा की उपाधि राजा राम मोहन राय को दी गई थी, राम मोहन राय को दी गई थी, बाद में राजा राम मोहन राय के नाम से जाना जाता, अकबर द्वितीय ने दिया था। जगत गुरु की जो उपाधि है हरि विजय सूरी को दी गई थी, अकबर ने दिया था। कंठाभरण वाणी ये तानसेन को उपाधि दिया दिया गया था अकबर। ये तानसेन बहुत ही अच्छा गा, मतलब गाते थे, इसी वजह से कंठाभरण वाणी जो है अकबर ने दिया था। कायदे आजम की जो उपाधि है मोहम्मद अली जिन्ना को दी गई थी, महात्मा गांधी ने इनको दिया था कायदे आजम। ओके, अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को दी गई थी चर्चिल, मतलब कि अर्धनग्न फकीर का मतलब ये हुआ कि ये आधा मतलब नंगा रहते थे, मतलब कि ये हुआ कि कुछ लोगों ने जब ये आंदोलन कर रहे थे तो ये तो शुरू से ही मतलब आउट ऑफ कंट्री रहे थे, तो आउट ऑफ कंट्री रहने की वजह से इनका जो वेशभूषा था पूरा कोट फिर से हैट ये सब लगाते थे, ब्रिटेन का या फिर साउथ अफ्रीका का ऐसा ड्रेस पहनते थे। तो फिर क्या हुआ कि लोगों ने कहा कि ये क्या आज़ादी दिलाएगा जिसको मतलब यहाँ पे अपने लोगों की फ़िक्र ही नहीं, यहाँ पे भारतीय जनता जो है भूखे मर रही है, किसी के तन पे कपड़ा नहीं है। तो महात्मा गांधी ने सोचा कि आज से मैं सब वस्त्र का त्याग कर देता हूँ, ठीक है। तब से ये क्या हुआ और मतलब आधा नंगा ही रहने लगे, ठीक है। तो विंस्टन चर्चिल ने इनको अर्धनग्न फकीर को अर्धनग्न फकीर कहा था। नेक्स्ट देखते हैं कि आराम हराम है। ओके, आराम हराम है, who lives if India dies, वह पूर्ण स्वराज का नारा जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू, आ, इनके कारनामे बहुत प्रसिद्ध हैं, आ, देख सकते हैं आप लोग गूगल पे या <laughs> एनीवे, लेकिन वो सब ज़्यादा माइंड में नहीं रहा, बस एंटरटेनमेंट के व्यू से। ओके, आराम हराम है, who lives if India dies, कौन जिएगा जब इंडिया ही नहीं रहेगा, मतलब इसका मतलब ये हुआ। और पूर्ण स्वराज, हमको मतलब टोटली फ्रीडम चाहिए, ठीक है, पूर्ण स्वराज का नारा ये जो है जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। नेक्स्ट देखते हैं कि कुछ बुक्स हैं जो एग्जाम में आते हैं, पूछ दिया जाता है कि गीता रहस्य किसने लिखा है, बंदी जीवन किसने लिखा है, नेशंस वॉइस किसने लिखा है, या इसमें से कौन, कौन मतलब किसकी रचना है, ठीक है, तो उससे आता है प्रश्न। तो इसको हम लोग एक बार देखते हैं, रिकॉल करते हैं, एक दो बार जरूर देखिएगा इसको, तभी याद हो पाएगा, ठीक है। ये स्वतंत्रता जो आंदोलन था उस समय, मूवमेंट जो चल रहा था उस समय लिखा गया था। पुस्तक है एक तरफ, एक तरफ लेखक है, तो देखते हैं कौन सा। अनहैप्पी इंडिया, लाला लाजपत राय, मतलब जो इंडिया जो है वह हैप्पी नहीं है, लाला लाजपत राय ने बोला था, ठीक है। यहाँ पे लाल लिखा हुआ है तो आ, मतलब लाला होगा, ठीक है। तो लाल बाल पाल तीन क्रांतिकारी हुए थे ना, आ, सबसे ज़्यादा <laughs> व्यापक पैमाने पे, जिसको लाल बाल पाल किसे कहा जाता है, तो लाला लाजपत राय में आ, हो गया बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल। ओके, नेक्स्ट देखते हैं गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था। बंदी जीवन है जो सचिंद्र नाथ सन्याल ने लिखा था, बंदी जीवन सचिंद्र नाथ सन्याल ने लिखा था। आ, मतलब उस समय जो अंग्रेजों को, अंग्रेजों के द्वारा जो भारतीय क्रांतिकारी को जो गिरफ्तार कर लिया जाता था, अंदर रख दिया जाता था जेल में, उसी पे उन्होंने लिखा था बंदी जीवन Sachindra Nath Sanyal. Okay, Indian home rule अथवा हिंद स्वराज की जो रचना थी महात्मा गांधी ने की थी। इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद ने लिखा था। इंडिया टुडे जो है वो Rajni Palme Dutt, India Today RP Dutt, ठीक है, आरपी दत्त, ये India Today. Nation in making Surendra Nath Banerjee ने आ, मतलब इसको लिखा था, ठीक है। Pakistan and a partition of India B R Ambedkar ने लिखा है। The philosophy of the bomb Bhagwati Charan Vohra ने लिखा है, the philosophy of the bomb, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, ये महात्मा गांधी की ऑटोबायोग्राफी है, इसमें इन्होंने लिखा है कि सत्य के साथ मेरे प्रयोग। नेक्स्ट देखते हैं सत्यार्थ प्रकाश की अगर बात करें तो बहुत ही अच्छी पुस्तक है, दयानंद सरस्वती ने लिखा है। इंडियन स्ट्रगल जो है सुभाष चंद्र बोस ने लिखा है। Poverty and un British rule in India, ठीक है, poverty and un British rule in India Dada Bhai Naoroji ने लिखा है, ठीक है। और ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी भी मैंने कल बताया था कल के लेक्चर में, तो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी भी दादा भाई नौरोजी ने ही दिया है। आनंद मठ जो है बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, और इसी में सन, आ, क्या होता है कि सन्यासी विद्रोह का इसमें जिक्र किया जाता है।
ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि India wins freedom, India wins freedom Maulana Abul Kalam Azad मतलब को माना जाता है। इंडिया के पहले शिक्षा मंत्री यही थे, एजुकेशन मिनिस्टर, और सबसे ज़्यादातर ये कांग्रेस के अध्यक्ष रहने वाले पर्सन थे। डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो है वो जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। Indian from Curzon to Nehru and after ये दुर्गादास ने लिखा है। The scope of happiness India and Indian mission Vijay Lakshmi Pandit ने, और इंडियन एंड इंडियन मिशन जो है अलेक्जेंडर डफ ने लिखा है। नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम जो है वो वी डी सावरकर ने लिखा है, विनायक दामोदर सावरकर ने लिखा है। थोड़ा पेन का मैं इस्तेमाल यहाँ पे करता हूँ ताकि स्पष्ट दिखाई दे सके। वी डी सावरकर ने लिखा है। लाइफ डिवाइन जो है अरविंद घोष ने लिखा है। सॉन्ग ऑफ इंडिया जो है सरोजनी नायडू ने लिखा है। और ये पहली भारतीय कांग्रेस की अध्यक्ष महिला थी, पहली भारतीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष, और पर, पहली महिला अध्यक्ष कांग्रेस की जो थी वो कौन थी? एनी बेसेंट थी। ओके, एनी बेसेंट जो होम रूल लीग आंदोलन इनसे संबंधित था। Gitanjali, Gora, crescent moon, post office ये जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। रविंद्रनाथ टैगोर की बहुत ही फेमस कृतियां हैं ये, ठीक है। और नेशंस वॉइस जो है वो राधा कृष्ण ने लिखा है। गैदरिंग स्टॉर्म जो है लैपियरे कॉलिंस ने लिखा है। एसेज ऑन गीता जो है वो अरविंद घोष ने लिखा है। नील दर्पण नाटक जो है वो दीनबंधु मित्र ने लिखा। ये आता है नील मतलब कि जो नील नील की जो खेती होती थी वहाँ जो किसानों की जो बदतर स्थिति थी उसको अपने नील दर्पण जो नाटक में दीनबंधु मित्र ने दर्शाया है। The bunch of old letters, ठीक है, मतलब पुराने खतों का एक बंच का मतलब गुच्छा होता है, ठीक है, पुराने खतों का एक आ, मतलब गुच्छा, ठीक है, इसको जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। Hints for self culture Lala Hardayal ने लिखा है। यही लाला हरदयाल 1913 में गदर पार्टी की स्थापना करते हैं, याद है। और वहीं कामागाटा मारू प्रकरण आप लोगों को नहीं देखे हैं तो पिछला वीडियो देख लीजिए एक बार। Indian philosophy, Indian philosophy doctor Radha Krishna ने लिखा है। यही हमारे डॉक्टर सर्वपल्ली पल्लवी राधाकृष्णन जो आ, पहली आ, भारत के पहले कौन थे, पहले उप प्रधानमंत्री हुए थे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं India Earnest, India Earnest Valentine Chirol ने लिखा है। India India a nation Annie Besant ने लिखा है। Economy history of India R C Dutt ने लिखा है। और India Renaissance, India Renaissance C F Andrews ने लिखा है। इंडिया रेनेसा, रेनेसा का मतलब होता है, रेनेसा एक मतलब रेनेसा जो है एक ग्रीक लेटर है जिसका मतलब होता है आप पुनर्जागरण, इसका हिंदी आप समझ सकते हैं पुनर्जागरण, ठीक है। इंडियन पुनर्जागरण सी एफ एंड्रूज ने लिखा है। द रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म ये भीमराव अंबेडकर ने लिखा है। Indian diary E S Montagu ने लिखा है। कमेंट्रीज ऑन द कुरान जो है सर सैयद अहमद खान ने लिखा है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, तो यहाँ पे कुछ युद्ध है जो देख लेते हैं, ये भी बहुत फेमस है, ठीक है, कि मतलब कौन सा युद्ध कब हुआ था और किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ था, ठीक है। तो तो देखते हैं युद्ध कौन कौन से हुए, किस वर्ष हुए और किस संधि के द्वारा ये समाप्त हुए। ओके, और एक बार याद रखिएगा, जब तक इसको दो बार नहीं देखिएगा, हो सके बहुत लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड के होंगे, ठीक है, आ, मतलब आ, द्वितीय दिमाग के होंगे, गॉड गिफ्टेड होंगे, तो हो सकता है, लेकिन आ, मैं बोलूँगा कि दो बार देख सकते हैं, क्योंकि तिथि में सन में इंसान गड़बड़ होता है, चाहे वो कितना भी पढ़ ले गड़बड़ होता है, तो इसलिए इसका रिवीजन जरूरी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि पहला जो युद्ध हुआ था वो प्रथम कर्नाटक युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस में हुआ था, और एक्स ला सैपेल की संधि जो हुई उन्नीस सत्रह सौ अड़तालीस के साथ ही समाप्त हो गया। ओके, आप देखिएगा जो लास्ट वर्ष तक जो युद्ध चला सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस, तो अड़तालीस में ही संधि होगी। ओके, चौवन में है तो चौवन में ही संधि होगी। देखते हैं अगला जो है द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन तक चला, पांडिचेरी की संधि के साथ सत्रह सौ चौवन में ये क्या हुआ, समाप्त हो गया। तृतीय कर्नाटक युद्ध की बात करें तो सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ तक चला और पेरिस की संधि में सत्रह सौ तिरसठ में समाप्त हो गया। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक चला, मद्रास की संधि के साथ ही सत्रह सौ उनहत्तर में समाप्त हो गया। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो है सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बेरासी ईस्वी तक चला। पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी के साथ ये समाप्त हुआ। बड़गांव की संधि सत्रह सौ उनासी के साथ समाप्त हुआ। सलवाई की संधि सत्रह सौ बेरासी के साथ ये समाप्त हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक चला। मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी में ये समाप्त हो गया। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो 1790 से बानवे में चला और श्रीरंगपट्टनम की संधि के साथ ये समाप्त हुआ। और चतुर्थ, जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था, ठीक है, इसी में जो हैदर अली का जो बेटा था टीपू सुल्तान, उसकी मृत्यु हो जाती है। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध की बात करें तो 1803 से 1805 में तक चला। देवगांव व सुरजी अर्जन गांव की संधि के साथ 1803 में एक संधि हुआ और फिर जो दोबारा हुआ राजपुर घाट की संधि 1805 में हुआ। आंग्ल नेपाल युद्ध जो है 1814 से 16 के बीच हुआ था। सुगौली की संधि 1816 ईस्वी में ये समाप्त हुआ। यही सुगौली जो है कहीं कहीं संगौली देता है, सुगौली ये पूर्वी चंपारण जिले में पड़ता है, नेपाल के पास ही है, बॉर्डर इलाका ही है। ओके, और तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है 1816 से 19 ईस्वी तक चला, पूना की संधि के साथ समाप्त हुआ। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध जो है 1824 से 26 में हुआ, यंदूब की संधि 1826 के साथ समाप्त हुआ। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध जो है 1845 से छियालीस ईस्वी तक चला, लाहौर की संधि व भैरोवाल की संधि अठारह सौ छियालीस ईस्वी में ये समाप्त हुआ। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध जो है वो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ उनचास ईस्वी तक चला था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध जो है अठारह सौ उनचालीस से बयालीस ईस्वी लॉर्ड ऑकलैंड तथा द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ अठहत्तर से अस्सी के बीच लॉर्ड लिटन के समय हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत नेक्स्ट जो टॉपिक है वो भारत तथा बंगा बंगाल तथा भारत के गवर्नर गवर्नर जनरल तथा वायसराय से संबंधित कुछ प्रश्न है यहाँ पे। कार्यकाल भी देखेंगे कौन कौन से गवर्नर जनरल यहाँ पे आए और क्या क्या किए। ओके, तो गवर्नर जनरल गवर्नर और गवर्नर जनरल की बात करें तो रॉबर्ट क्लाइव का सबसे पहले नाम आता है, तो सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ ईस्वी तक रहा और उसके बाद सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक रहा। प्लासी का युद्ध इसने जीता था सत्रह सौ सत्तावन में, बंगाल में द्वैत शासन का प्रारंभ किया था, जिसको सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को माना जाता है द्वैत शासन। ओके, इलाहाबाद की प्रथम और द्वितीय संधि अठारह सत्रह सौ पैंसठ तक हुआ, ठीक है। हेनरी वेंसिस्ट हेनरी वेंसीटार्ट की बात करें तो सत्रह सौ साठ से सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी तक रहा, ठीक है। और पैंसठ में फिर वहीं आ जाता है रॉबर्ट क्लाइव आ जाता था। सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध वेंसीटार्ट ने के समय हुआ था। हैरी वेरे लास्ट जो है इसकी बात करें तो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक ही इसका कार्यकाल था। द्वैत शासन के समय जो है बंगाल का गवर्नर जनरल गवर्नर था ये। सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक की ये मतलब द्वैत शासन चला और हैरी वेरे लास्ट था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि जॉन कार्टियर की बात करें हम तो जॉन कार्टियर जो था सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध इसी के समय हुआ। वारेन हेस्टिंग्स की बात करें तो सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी तक चला। बंगाल का अंतिम गवर्नर और बंगाल से द्वैत शासन को समाप्त किया और प्रथम मदरसे की स्थापना किया इसने, ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है। द्वैत शासन को समाप्त किसने किया था? वारेन हेस्टिंग्स, सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी तक इसका टेन्योर था। बंगाल के गवर्नर जनरल को हम लोग देखेंगे तो बंगाल के गवर्नर जनरल जो हुए वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी ईस्वी तक, ज़्यादा दिन तक रहा ये, ठीक है, मतलब छः पाँच ग्यारह साल तक रहा ये, ग्यारह बारह साल तक। ओके, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर इसको इसी ने प्रतिपादित किया था, लाया था। प्रथम मराठा युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध तथा इजारेदारी प्रथा का आरंभ किया था। वारेन हेस्टिंग्स ने इजारेदारी प्रथा का प्रारंभ किया था। मेंस का मैंने कुछ BPSC का क्वेश्चन करा रखा है, अब तो उसमें आप लोग उसको देख सकते हैं, ठीक है। इजारेदारी क्या होता है उसमें मैंने समझाया हुआ है। लॉर्ड कार्नवालिस जो था वो सत्रह सौ छियासी से तिरानवे और अठारह सौ पाँच ईस्वी तक ये रहा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध बंगाल प्रांत का अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था सत्रह सौ तिरानवे लागू तथा शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत लागू किया।
सर जॉन शोर की बात करें तो सत्रह सौ तिरानवे से अंठानवे ईस्वी तक था और चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे तथा अहस्तक्षेप की नीति, लेजा फेयर जिसको बोलते हैं, लेजाज फेयर, ठीक है, मतलब कि हम उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। लॉर्ड वेलेजली की बात करें तो सत्रह सौ अंठानवे से सत्रह सौ अठारह सौ पाँच तक रहा और सहायक संधि की नीति इसने मतलब सत्रह सौ अंठानवे प्रारंभ किया। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था उस समय भी यही था। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में प्रेस पर सेंसर लगा दिया इसने वेलेजली ने और कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना करता है ये। सर जॉर्ज बार्लो की अगर बात करें तो 1805 से सत्रह सौ अठारह सौ सात तक रहा। रियासतों में हस्तक्षेप की नीति का समर्थन किया। लॉर्ड मिंटो जो प्रथम था 1807 से 1813 ईस्वी तक था। अमृतसर की संधि 1809 में इन्होंने किया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स की बात करें तो अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस ईस्वी तक था। आंग्ल नेपाल युद्ध, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध तथा रैयतवाड़ी बंदोबस्त 1820 व महालवाड़ी व्यवस्था 1822 को लागू किया। लॉर्ड एम एमरहस्ट की बात करें अठारह सौ तेईस से अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी तक रहा। और प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध बैरकपुर छावनी में जो विद्रोह हुआ था उस समय लॉर्ड एम एम हर्ष था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ तैंतीस ईस्वी तक था। सती प्रथा पर रोक तथा ठगी प्रथा का अंत जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने ही किया था। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत के गवर्नर जनरल कौन हुए, तो 1833 के बाद जो क्या हुआ, भारत का जो बंगाल का गवर्नर जनरल होता था वो भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था भारत का प्रथम गवर्नर जनरल और बंगाल का बंगाल का गवर्नर, अंतिम गवर्नर जनरल था। ओके, जो उधर जो अंतिम होगा इधर जो क्या होगा फर्स्ट होगा। वैसे ही माउंटबेटन के बारे में हम लोग देखेंगे। ओके, लॉर्ड विलियम बेंटिंक अठारह सौ तैंतीस अठारह सौ पैंतीस चार्ट चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस तथा विधि का आयोग, ठीक है, मतलब कि आ, मतलब कि लॉ लॉ कमीशन का इसने उन्हें गठन किया लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। लॉर्ड मेटकॉफ जो है इसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है, अठारह सौ पैंतीस से छत्तीस ईस्वी तक रहा। लॉर्ड ऑकलैंड जो था अठारह सौ छत्तीस से बयालीस ईस्वी तक रहा। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध इसी के समय हुआ था। लॉर्ड एलनबरो की बात करें तो अठारह सौ बयालीस से चौवालीस ईस्वी तक रहा। भारत में दास प्रथा का अंत हुआ, प्रथम अफगान युद्ध की समाप्ति हुई इसी के समय में। लॉर्ड हार्डिंग प्रथम जो है वो अठारह सौ चौवालीस से अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी तक रहा। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध लाहौर संधि द्वारा समाप्त हुआ। लॉर्ड डलहौजी की बात करें तो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक इसका सेशन था। और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध, वाल्स वुड की शिक्षा नीति, शिक्षा का जिसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है, व्यपगत सिद्धांत, ठीक है, यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स तथा विधवा पुनर्विवाह अधिनियम इसने पारित किया था। तो लॉर्ड कैनिंग की बात कर ले हम तो अठारह सौ छप्पन से संतावन ईस्वी तक रहा, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तथा अठारह सौ सत्तावन का जो है उसी समय विरोध हो जाता है और गवर्नर जनरल का पोस्ट खत्म होते ही वायसराय यहाँ पे आ जाते हैं। रॉबर्ट क्लाइव ने मुंगेर मतलब बिहार, इलाहाबाद, यूपी तथा बांकीपुर पश्चिम बंगाल में सेना के लिए तीन केंद्रों की स्थापना की थी, रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। भारत के वायसराय को देखेंगे हम लोग तो भारत के वायसराय जो है तो जो वहाँ पे अंतिम गवर्नर जनरल होगा भारत का, वही यहाँ पे प्रथम वायसराय हो जाएगा। तो लॉर्ड कैनिंग अठारह से बासठ ईस्वी तक रहा, भारत का प्रथम वायसराय तथा भारत में पहली बार आयकर इनकम टैक्स इन्होंने ही लगाया था। लॉर्ड एलिगन प्रथम की बात करें तो अठारह सौ बासठ से तिरसठ ईस्वी तक इसका टेन्योर था, बहावी आंदोलन का दमन किया था। लॉर्ड जॉन लॉरेंस अठारह सौ चौंसठ से उनहत्तर ईस्वी तक ये कार्यकाल था इसका, प्रथम अकाल आयोग की घोषणा की था, या मतलब गठन किया था ये। लॉर्ड मेयो की बात करें तो लॉर्ड मेयो जो था वो अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर ईस्वी तक इसका टेन्योर था। आर्थिक विकेंद्रीकरण की नीति शुरुआत किया था। प्रथम भारत में प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर, सांख्यिकी सर्वेक्षण विभाग, स्टैटिस्टिक्स सर्वे डिपार्टमेंट तथा कृषि विभाग का इसने क्या किया था, लॉर्ड मेयो ने विभाग का गठन किया था। लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक की बात करें तो अठारह सौ बहत्तर बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी तक इसका टेन्योर था। कूका विद्रोह का इन्होंने दमन किया था। लॉर्ड लिटन की बात करें तो अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी तक इसका टेन्योर था। द्वितीय अकाल आयोग का गठन, प्रथम दिल्ली दरबार में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट एवं पारित तथा द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध को इन्होंने खत्म किया था। ओके, इन्हीं के समय होता। लॉर्ड रिपन की बात करें तो अठारह सौ अस्सी से चौरासी ईस्वी तक इसका टेन्योर था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द किया था। हंटर आयोग की गठन किया था। भारत में नियमित जनगणना की प्रारंभ हुई थी, मतलब कि ये अच्छा काम किया था। लॉर्ड डफरिन की बात करें तो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ सॉरी अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक रहा। तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध जो है अठारह सौ पचासी में बर्मा का भारत में विलय हो गया तथा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी में स्थापना भी हो गई। लॉर्ड लैंसडाउन की बात करें तो ये लॉर्ड लैंसडाउन जो था अठारह सौ अट्ठासी से चौरानवे ईस्वी तक था। ये डुरंड आयोग का गठन किया। लॉर्ड एलिगन द्वितीय की बात करें तो अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ अंठानवे ईस्वी तक रहा। अकाल आयोग के लिए, अकाल की जांच के लिए लॉयल आयोग का गठन किया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं लॉर्ड मिंटो द्वितीय की 1905 में 1910 तक चला ये। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना, ठीक है। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में व एक सेकंड, हाँ, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का प्रारंभ, द्वितीय दिल्ली दरबार तथा कांग्रेस का विभाजन। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय जो था वो 1910 से 1916 तक रहा। और बंगाल विभाजन जो है, बंगाल विभाजन रद्द किया था। दिल्ली तृतीय दिल्ली दरबार तथा प्रथम विश्व युद्ध के समय भी लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ही था। ठीक है, 1914 से 1918 तक चला था ना प्रथम विश्व युद्ध, बताइए कमेंट सेक्शन में। लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो था 1916 से 1921 तक था। होम रूल लीग की स्थापना 1916 में हुई थी। भारत शासन अधिनियम 1919, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार रॉलेट एक्ट व जालियांवाला बाग हत्याकांड प्रांतों में द्वैत शासन आरंभ हुआ तथा असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई।
नेक्स्ट देखते हैं कि लॉर्ड रेडिंग की बात करें तो 1921 से 1926 में तक ये था। चौरा चौरी चौरा की घटना हुई फरवरी 1922 में, काकोरी ट्रेन डकैती 1925 में तथा स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं कि लॉर्ड इरविन जो था अठारह सौ उनतीस अठारह सौ इकतीस ईस्वी तक इसका टेन्योर था। साइमन कमीशन का भारत आना, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित, सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ हुआ था और प्रथम गोलमेज सम्मेलन तथा गांधी इरविन समझौता भी हुआ था। नेक्स्ट है कि लॉर्ड वेलिंगटन 1931 से 1936 द्वितीय व तृतीय गोलमेज सम्मेलन जो है वेलिंगटन के समय में हुआ था। सांप्रदायिक पंचायत तथा अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना भी इसी समय हुआ था। ओके, लॉर्ड लिनलिथगो की बात करें तो उन्नीस सौ छत्तीस से चौवालीस ईस्वी तक इसका टेन्योर था। पृथक पृथक पाकिस्तान की मांग, क्रिप्स मिशन तथा भारत छोड़ो आंदोलन का इन्होंने ही शुरुआत किया था। ओके, मतलब कि इनके समय, सॉरी इन्होंने शुरुआत नहीं किया था, हाँ, मैं मिस कर गया, मतलब इन्हीं के समय में ये सब जो भी घटनाएं हुई थी हुई थी। ओके, लॉर्ड वेवेल की बात करें उन्नीस सौ चौवालीस से सैंतालीस ईस्वी तक वेवेल योजना व शिमला समझौता तथा भारत को स्वतंत्र करने की घोषणा फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई थी। लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस जून उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतालीस जून उन्नीस सौ अड़तालीस अंतिम ब्रिटिश वायसराय का भारत का स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ पचास तक रहे। स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल इनको बनाया गया। ओके, चार्टर चार्टर अधिनियम जो अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट तो है नहीं, बस यहाँ पे मिसलेनियस हमारा समाप्त हुआ। आप लोग अगर अभी तक इस वीडियो के साथ बने हुए हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए कैसा लगा मॉडर्न हिस्ट्री का एपिसोड। और सारे एपिसोड को आप लोग जाइए फटाक से वहाँ पे प्लेलिस्ट में आ, मिल जाएंगे लिंक, उसके थ्रू आप लोग देख सकते हैं। और कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए नए हैं तो, और सपोर्ट कीजिए इस चैनल को। और जल्दी से ही मैं फिर आप लोगों के लिए लाइव BPSC का प्रैक्टिस पेपर मैं लाइव में क्विज के थ्रू करवाऊंगा, ठीक है। तो ताकि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोग भी जुड़ सके और आप लोगों का भी नॉलेज इम्प्रूव हो सके, ठीक है। कमेंट में मैंने जो जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ उसको लिखने की आदत डालिए, ठीक है। और भी सारे वीडियो का लेक्चर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू आप लोगों को मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाइए वहाँ से मिल जाएगा। और बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद और बहुत बहुत thank you G S I Q education के साथ जुड़े रहने के लिए, बने रहिए हमारे साथ। और I hope कि आप लोग ज़रूर ही सक्सेस होंगे। I pray to God और मेहनत पे भरोसा रखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब किसी का बहुत बहुत धन्यवाद जी एस I Q education के साथ जुड़े रहने के लिए।